Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian medical lecture. Guys नया टॉपिक लेकर आया आप लोग के लिए MCQ डिस्कस करूंगा। पूरे विटामिन्स के ऊपर MCQ आने वाले हैं। यहाँ पे बहुत सारे MCQ, पार्ट वन है, इसका टू भी आएगा। देखो एक बार मेरे चैनल पे जाके देखो, चाहे आप नर्सिंग मेडिकल की किसी फील्ड से बिलोंग करते हो वहाँ पे सिक्वेंशियली टॉपिक डले हुए, या आप Science GK यहाँ पे पढ़ने आए हो तो भी आपके लिए बहुत ही बहुत सारे MCQ मेरे वीडियो में डले हुए और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी, आप वहाँ जाके भी बहुत सारी चीज़ें पढ़ सकते हो। स्टार्ट करता हूँ गाइस। सबसे पहला जो MCQ डिस्कस करूंगा मैं विटामिन, सारे विटामिन के ऊपर MCQ है यहाँ पे। पहला जो Mcq आता है आपका, who was firstly use word of vitamin. Question क्या है यहाँ पे, आप क्वेश्चन को सिंपली समझने की कोशिश कीजिएगा। सिंपली पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि जो विटामिन जो शब्द है उसका इस्तेमाल सर्वप्रथम किसने किया था। विटामिन शब्द का सर्वप्रथम इस्तेमाल किसके द्वारा किया गया था। इसका जो राइट आंसर हो सकता है जगदीश चंद्र बोस। जल्दी आप लोग तो बताओ ना यार, मैं तो आपको पढ़ाने के लिए आया हूँ, आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। Jagdish Chandra Bose, Nikola Tesla, Robert Koch या फिर आ, सी फंक। जो इसका राइट आंसर है गाइस, ये साइंटिस्ट थे, सी फंक इनका नाम था, ठीक है। सी फंक ने सबसे पहले जो विटामिन शब्द का जो इस्तेमाल किया था, विटामिन जो नाम दिया गया था, वो सबसे पहले सी फंक एक साइंटिस्ट है। ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जामों में पूछा जा चुका है, रेलवे के एग्जामों में आया हो, कॉम्पिटिटिव बहुत सारे एग्जामों में पूछा गया है, patwari वगैरह के एग्जामों में जो जी के आता है उस एग्जाम में भी पूछा गया। तो जी के जे वाला पोर्शन होता है ना, उसमें पूछा गया है, और गवर्नमेंट की सी Cho वगैरह के वैकेंसीज निकलती है उसमें भी आता है क्वेश्चन, ठीक है। तो राइट आंसर होगा इस डी, यानी कि सी फंक। सी फंक ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने सर्वप्रथम विटामिन का नाम लिया था। आगे बढ़ता हूँ, which two category vitamin are classified. Vitamin को किन दो भागों में बांटा गया है। फिर से रिपीट करना चाहता हूं मैं क्वेश्चन, जो विटामिन से, मैं फिर से बोलता हूं क्वेश्चन को हमेशा आप लोग एक थोड़ी शांति से 10 सेकंड के लिए आप उसको पढ़िए। क्वेश्चन में लिखा है विटामिन को किन दो भागों में क्लासिफाई किया गया है, उनको कौन कौन से वर्गीकरण किए गए। वाटर सोल्यूबल यानी कि पानी में घुलनशील, फैट सोल्यूबल यानी कि वसा में घुलनशील, ए और बी दोनों, या फिर नॉन ऑफ this, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताओ कि जो विटामिन्स होते हैं, देखो गाइज ये मत सोचना आपके बेसिक क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन से ही मैं स्टार्टिंग कर रहा हूँ, फिर हम लोग डीप में जाएंगे। तो देखो गाइज, जो विटामिन से दो तरह के विटामिन होते हैं, एक होता है हमारा वाटर सोल्यूबल और एक होता है फैट सोल्यूबल। यानी कि जो विटामिन्स होते हैं, विटामिन को दो भागों में क्लासीफाई किया गया है, दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। कौन कौन से? वाटर सोल्यूबल और फैट सोल्यूबल, यानी कि वाटर सोल्यूबल भी है और फैट सोल्यूबल भी। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका C, C is a right answer. यानी कि ये वाटर जल में घुलनशील विटामिन भी होते हैं और पानी जल में घुलनशील यानी कि पानी में घुलनशील होते हैं, एंड वो फैट सोल्यूबल भी होते हैं, वसा में घुलनशील भी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूँ, तो इसका जो राइट आंसर हुआ C is a right answer.
हाँ, which is the first, which is the fat soluble vitamin, वसा में विलेय विटामिन कौन कौन से होते हैं, ठीक है, बताइएगा मुझे। Vitamin K, vitamin E, vitamin D या Vitamin A या फिर ये सभी। इनमें से वह कौन से विटामिन है जो कि हमारे वसा में विलय होते हैं? जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ। देखो गाइस, मैं सिंपल ट्रिक बताता हूँ, आप याद रखो, मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ विटामिन का नाम याद रखने के लिए। कीड़ा, कीड़े का मतलब होता है vitamin K, vitamin E, vitamin D और Vitamin A. फिर से रिपीट करता हूँ, कीड़ा, कीड़ा का मतलब होता है, कीड़ा कहाँ होता है? मांस में होता है, फेट में होता है, फेट में मांस में कीड़े पड़ जाते हैं तो वो उस तरह से। तो आप ये याद रखना कि कीड़ा होता है मांस में, यानी कि कीड़ा फेट में होता है, फेट में यानी कि वसा में विलय कौन कौन से विटामिन है, तो कीड़े से आप बना लेना vitamin K, vitamin E, vitamin D और Vitamin A, यानी कि सभी। इसका जो राइट आंसर हुआ गाइस ऑल, ये सभी जो विटामिन है सारे हमारे विटामिन वसा में विलय विटामिन है, कीड़ा जिसे हम लोग कहते हैं यहाँ पे, ठीक है, ई विटामिन के, ई, डी और ए, कीड़ा जिसे हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो ये सारे विटामिन वसा में विलय या कि वसा में घुलनशील विटामिन होते। तो राइट आंसर हुआ इसका E, E is the right answer. आगे बढ़ता हूँ, हाँ, which is a water soluble vitamin. अब जल में घुलनशील कौन कौन से होते हैं? देखो, क्या Vitamin B होता है, क्या Vitamin c होता है, या बोथ या नॉन ऑफ दिस? जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ। देखो मैं सिंपली बता देता हूँ, सी और बी, Vitamin c होता है और विटामिन जो बी होता है ना, ये Vitamin c और Vitamin B होता है, ये वसा में विलय विटामिन है, सॉरी Water soluble vitamin, यानी कि पानी में घुलनशील, पानी में घुल जाते हैं ये वाले विटामिन, ठीक है। और इसकी ट्रिक क्या हो सकती है, तो इसकी याद रखो, Vitamin B है और सी है, तो फिजिक्स सॉरी Biology और केमिस्ट्री नहीं पढ़ोगे तो जाओगे पानी में, यानी कि Biology और केमिस्ट्री कहाँ पे है? पानी में, पानी में यानी कि जल में घुलनशील Vitamin B और सी। Biology और केमिस्ट्री नहीं पढ़ी तो गए पानी में। Biology और केमिस्ट्री, Biology मतलब बी विटामिन, केमिस्ट्री मतलब सी विटामिन, ये दोनों विटामिन को काई में घुलनशील होते हैं, ये दोनों विटामिन हमारे सॉरी Water soluble vitamin होते हैं। आगे बढ़ता हूँ गाइज मैं यहाँ से सिंपली, तो राइट आंसर बोथ ए भी है और बी भी है, इसका राइट आंसर बी सी होता, ठीक है। आप लोग प्लीज यार मुझे कमेंट करके बताते रहो कि लिटरली आपको समझ में आ रही है चीज़ें। बहुत सारे डिस्कस करने वाले MCQ, तो हम लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक है और भी MCQ के, आप वहां से जाके पढ़ सकते हो, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन आता है हमारा, पूछा गया है study of vitamin is called, यानी कि विटामिन के अध्ययन। देखो ये क्वेश्चन आपको लगते ऐसा है कि बहुत बेसिक क्वेश्चन है, but it is not a basic question, ये बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और हम लोग इन्हीं क्वेश्चन में कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। तो देखिए study of vitamin is called, vitamin के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बैक्टीरियोलॉजी, वायरोलॉजी, एनाटॉमी और विटामिनोलॉजी। देखो बैक्टीरियोलॉजी का तो मतलब होता है सिंपली गाइस कि बैक्टीरिया का अध्ययन करने को बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं। वायरोलॉजी यानी कि विषाणु का अध्ययन करने को वायरोलॉजी कहते हैं। एनाटॉमी मतलब शरीर के संरचनात्मक, किसी भी चीज़ की संरचना का अध्ययन करेंगे तो एनाटॉमी में आएगा। और विटामिनोलॉजी राइट आंसर होगा क्योंकि विटामिनोलॉजी मतलब होता है विटामिन का अध्ययन करना। क्वेश्चन में यही पूछा गया था विटामिन के अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो गाइस याद रखना विटामिन के अध्ययन को विटामिनोलॉजी के नाम से जाना जाता है। तो vitaminology is a right answer, D is a right answer, तो इसका डी हो जाता है सही, विटामिनोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ता हूं, chemical name of vitamin A, vitamin A का रासायनिक नाम क्या होता है? Vitamin A का रासायनिक नाम क्या होता है? जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ। क्या कैल्सीफेरोल बोलेंगे, टोकोफेरोल, रेटिनोल या ए और बी दोनों? जल्दी से आप मुझे कमेंट करके बताओ Vitamin A का रासायनिक नाम क्या होता है। Vitamin A का रासायनिक नाम क्या होता है, केमिकल नेम क्या होता है? कैल्सीफेरॉल, टोकोफेरोल, रेटिनॉल। जल्दी जल्दी कमेंट करो गाइस, जल्दी जल्दी कमेंट करके प्लीज मुझे जल्दी बताओ कि इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो सकता है। कैल्सीफेरॉल, टोकोफेरोल, रेटिनॉल, जल्दी से कमेंट करके मुझे जल्दी बताओ। देखो गाइस, कैल्सीफेरॉल नहीं होता है, टोकोफेरोल भी नहीं होता है, रेटिनॉल यानी कि C is a right answer. Retinol जो होता है, रेटिनॉल के नाम से हम लोग Vitamin A को जानते हैं। Vitamin A का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है रेटिनॉल, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाता है आपका सी। आगे बढ़ता हूँ, देखो इसमें मैंने कुछ टेबल बनाई है, ये समझ लीजिए, कुछ विटामिन से उनके रासायनिक नाम है, इनमें से आपको कोई भी पूछा जा सकता है। Vitamin A का जो रासायनिक नाम है वो क्या है? रेटिनॉल होता है। Vitamin B का थायमिन होता है। Vitamin c का एस्कॉर्बिक एसिड होता है। Vitamin d का कैल्सीफेरॉल होता है। Vitamin e का टोकोफेरॉल होता है। Vitamin K का फ्लो फ्लोक्विनोन, ठीक है, फ्लोक्विनोन जो होता है, ये जो Vitamin K को फ्लोक्विनोन के नाम से जाना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट ये तीनों चीज़ें याद रखना। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आप लोग को याद रहे।
क्लियर हुआ गाइस ये सारी चीज़ें, vitamin A, retinol, thiamine, ascorbic acid, calci calciferol, tocopherol और फिलोक्विनिन, ठीक है। तो ये राइट आंसर, जो राइट आंसर क्या है इसमें ये सारी आपको याद रखनी है, सारी चीज़ें सही है ताकि आप लोग को माइंड में रहेगी कि कौन से विटामिन का क्या रासायनिक नाम होता है। आगे बढ़ता हूँ, सातवें नंबर का क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Which type of vitamin help to clotting, इनमें से वह कौन सा विटामिन है जो कि रक्त का थक्का जमने में मदद करता है। पहले MCQ में भी पूछा गया है, बहुत बार पूछा है मैंने, और ये इसलिए पूछा गया है क्योंकि ये very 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 most important question है, घुमा फिरा के कहीं ना कहीं पूछा जाता है, ठीक है। तो विटामिन के होता है, विटामिन ई, विटामिन डी और Vitamin A, इनमें से जल्दी से आप मुझे राइट आंसर बताओ कि वह कौन सा विटामिन है जो कि रक्त का थक्का जमने में मदद करता है, क्लोटिन की फॉर्मेशन करवाता है, क्लोटिन होने में मदद करता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा विटामिन के। जो विटामिन के होता है ना गाइस, ये विटामिन के का रक्त का थक्का जमने में मदद करता है, रक्त का थक्का जमने की प्रक्रिया में मदद करता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा A, A is a right answer, यानी कि विटामिन के। विटामिन के ही एक ऐसा विटामिन है जो कि रक्त का थक्का जमने में हमारी बॉडी में मदद करता है। तो राइट आंसर है ए। आगे बढ़ता हूँ, which type of vitamin present in golden rice. ये क्वेश्चन वेरी वेरी गोल्डन जैसा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जामों में पूछा गया है कि वह कौन सा विटामिन होता है, वह कौन सा विटामिन होता है जो कि गोल्डन धान यानी कि गोल्डन धान यानी कि गोल्डन कलर की इस तरह के जो चावल होते हैं गोल्डन कलर के, इनमें पाया जाता है। Vitamin K, vitamin E, vitamin D या Vitamin A, सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सा विटामिन पाया जाता है गोल्डन धान के अंदर? तो मैं बता देता हूं, विटामिन जो ए होता है वो राइट आंसर है, D is a right answer. जो Vitamin A है या गोल्डन धान यानी कि गोल्डन धान में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला एक विटामिन होता है जो कि गोल्डन धान में मिलता है। तो A is a right answer, A हो जाता है आपका राइट। ए पे टिक लगाना। गोल्डन धान के question important, double star mark कर लेना इस क्वेश्चन को क्योंकि बहुत बार एग्जामों में ये क्वेश्चन आता है आपको। आगे बढ़ता हूँ, which is important source of vitamin N. बोलना है कि विटामिन ई का इनमें से कौन सा इंपॉर्टेंट, विटामिन ई सबसे ज्यादा किस में पाया जाता है? ताड़ के तेल में होता है, नारियल के तेल में होता है यानी कि कोकोनट ऑयल जिसे बोलते हैं, गेहूं अंकुर का तेल होता है या सरसों का तेल होता है। इनमें से वह कौन सा ऑयल है, ऐसा कौन सा तेल है जिसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में विटामिन ई पाया जाता है? उसका जो राइट आंसर होगा ताड़ का तेल नहीं हो सकता है, नारियल का तेल कोकोनट ऑयल में भी नहीं होता है। सबसे ज़्यादा गेहूं अंकुर का तेल, जो गेहूं अंकुर का जो तेल बनता है कुछ इस तरह का गेहूं अंकुर से निकाला जाता है, इस तरह का जो तेल बनाते हैं, इस तेल के अंदर, इस ऑयल के अंदर सबसे ज़्यादा मात्रा में आपका विटामिन ई पाया जाता है। तो गाइज इसका जो राइट आंसर हुआ वो हुआ विटामिन गेहूं और अंकुर का तेल। गेहूं और अंकुर के तेल में सबसे ज़्यादा मात्रा में विटामिन ई आपका पाया जाता है। तो राइट आंसर टिक कीजिएगा आप। नेक्स्ट बढ़ता हूँ। Which type of vitamin, which type of vitamin produce high amount of in body, इनमें which type of vitamin produce high amount in body, शरीर में सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सा विटामिन उत्सर्जित होता है, कौन सा विटामिन ऐसा है जो सबसे ज़्यादा मात्रा में आपको बनेगा। तो guys vitamin K, vitamin E, vitamin D और Vitamin A, ये सारे ऑप्शन आपके सामने है। जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे कि इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या हो सकता है। टेन का सब सब लोगों का क्वेश्चन, सब लोगों को दसवें क्वेश्चन का आंसर जरूर देना, बहुत ईजी क्वेश्चन है। जल्दी से प्लीज़ मेरे लिए आप इस वीडियो को पॉज करो, कमेंट में जाओ और कमेंट में जाकर मुझे बताओ कि विटामिन आ, कौन सा होता है जो शरीर में सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस होता है। तो राइट आंसर आप लोग बताओ, मैं तो बताऊंगा ही सही। राइट आंसर होगा जिसने विटामिन के को टिक किया वो एकदम गलत किया है, विटामिन ई को टिक करने वाले भी गलत है। राइट आंसर होगा डी। विटामिन डी ऐसा है जो सूर्य की रोशनी से हमें एक्टिवेटेड हो जाता है और सबसे ज़्यादा मात्रा में हमारे सिंपली हमारे शरीर में जो सबसे ज़्यादा मात्रा में पाए जाने वाला विटामिन होता है। ठीक है गाइज, आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट, इसका जो राइट आंसर हुआ ई सी, सी मतलब कि सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। Vitamin D is a right answer, vitamin D सबसे ज़्यादा मात्रा में मिलता है। आगे बढ़ता हूँ। Which is chemical name of vitamin B six, B six का रासायनिक नाम क्या होता है? जल्दी जल्दी आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि विटामिन बी सिक्स होता है, इसका जो रासायनिक नाम क्या हो सकता है। जल्दी से आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या होगा। कैल्सीफेरोल, टोकोफेरोल, रेटिनॉल या फिर पायरिडॉक्सिन। जल्दी जल्दी कमेंट करो कि विटामिन बी सिक्स का जो होता है, हम इसके सोर्स के बारे में भी आगे चल के थोड़ा आगे चलेंगे फिर डिस्कस करेंगे। अभी आप लोग मुझे इतना बताओ कि इनमें से ऐसा कौन सा विटामिन बी सिक्स है जो सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। आप लोग इंटेलिजेंट हो, बता सकते हो आप लोग मुझे, सब लोग बताओ जल्दी। रेटिनॉल जिसने टिक किया वो एकदम गलत किया भैया, वो बिल्कुल भी सही नहीं है। कैल्सीफेरोल भी सही नहीं है। इसका जो राइट आंसर होता है पायरिडॉक्सिन। पायरिडॉक्सिन जो होता है विटामिन बी सिक्स का सबसे विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम होता है। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन होता है। जल्दी से इस पर टिक लगाना डी पे, जब तक मैं आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट आता है which is chemical name of vitamin B seven. अब बताओ विटामिन बी सेवन का केमिकल नेम क्या होता है। विटामिन बी सेवन का केमिकल नेम बताओ। कैल्सीफेरोल, टोकोफेरोल, बायोटिन या फिर पायरिडॉक्सिन। जल्दी से आप लोग मुझे विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम, विटामिन बी सेवन का केमिकल नेम बताओ।
इसका जो राइट आंसर होगा बायोटिन। ठीक है, बायोटिन जो होता है, इसे बायोटिन प्रोबायोटिन कैप्सूल वगैरह भी आते हैं मार्केट में, मिल जाते हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा C is a right answer, यानी कि बायोटिन। बायोटिन के नाम से विटामिन बी सेवन को जाना जाता है। विटामिन बी सेवन का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है बायोटिन। नेक्स्ट आता है which is chemical name of vitamin C. Vitamin C का केमिकल नेम क्या होता है? कैल्सीफेरोल, सॉरी सॉरी बैक हो गया, कैल्सीफेरोल, एस्कॉर्बिक एसिड, बायोटिन या पायरिडॉक्सिन। जल्दी मुझे कमेंट करके बताओ कि जो विटामिन सी होता है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या हो सकता है। तो राइट आंसर होगा इसका एस्कॉर्बिक एसिड। हाँ, definitely ascorbic acid is a right answer. Ascorbic acid के नाम से विटामिन सी को जाना जाता है। विटामिन सी के नाम से ascorbic acid vitamin C tablet आती है, 500 सौ एम जी में मिलती है। ठीक है, ये ज़्यादातर जो चूसने वाली गोलियां रहती है उसी में आती है। ठीक है, तो C is a sorry B is a right answer. जो विटामिन सी का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है एस्कॉर्बिक एसिड। आगे बढ़ता हूँ, चौदहवां क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Which type of vitamin obtain by sunlight. सूर्य के प्रकाश से कौन सा विटामिन मिलता है? जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताओ कि सूर्य का जो प्रकाश होता है उससे कौन सा विटामिन मिलता है। बहुत इजी सा क्वेश्चन है। विटामिन ई मिलता है, के मिलता है, डी मिलता है या ए मिलता है? के ई डी ए, जल्दी से कमेंट करके बताओ। तो राइट आंसर होगा vitamin K. Vitamin K is a wrong answer. Right answer होगा गाइस इसका विटामिन डी। सूर्य के प्रकाश से जो होता है हमें विटामिन डी की प्राप्ति होती है। जब सूर्य का प्रकाश हमारी स्किन पे, हमारी त्वचा के ऊपर आता है, तब हमारे शरीर में वो विटामिन डी को एक्टिवेट कर देता है, विटामिन डी बनने लगता है। ठीक है, तो vitamin D is a right answer. आगे बढ़ता हूँ। Which low level of vitamin cause reproductive disease. बोलना है कि इनमें से कौन से विटामिन की कमी हो जाने पे जनन संबंधित बीमारियां होती हैं, यानी कि रिप्रोडक्टिव डिसीज कौन सी कंडीशन में देखी जाएगी। कि विटामिन के की कमी से जनन संबंधित बीमारियां होती हैं, क्या विटामिन ई से होती है, या डी से होती है, या ए से होती है? जल्दी आप मुझे कमेंट करके बताओ कि जनन संबंधित बीमारियां यानी कि यौन संबंधित बीमारियां कौन सी डिस कौन से विटामिन की कमी से हो जाती है। ठीक है, रिप्रोडक्शन नहीं हो पाता, बच्चे नहीं बन पाते, बच्चे नहीं हो पाते, कौन से विटामिन की कमी से, सेक्स कैपेसिटी कम हो जाती है, कौन से विटामिन से? तो वो होगा विटामिन ई। जो विटामिन ई होता है ये हमारे सेक्स कैपेसिटी को बढ़ाता है और साथ ही साथ में ये किसी भी प्रकार की डिसीज नहीं होने देता रिप्रोडक्शन से रिलेटेड। ठीक है, तो जनन से रिलेटेड जो बीमारियां होती है विटामिन ई की कमी से होती है। तो राइट आंसर हुआ इसका विटामिन ई, यानी कि B is a right answer. आगे बढ़ता हूँ।
Low level of vitamin cause calcium deficiency. Which type of which type which low level of vitamin cause calcium deficiency. Simple question पूछा गया है कि वह कौन सा विटामिन होता है जिसकी कमी हो जाने पर आपको कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो जाती है। वह कौन सा विटामिन होता है जिससे कैल्शियम की डेफिनेशन डेफिशिएंसी होती है। विटामिन के, ई, डी, ए। जल्दी से आप लोग मुझे बताओ कैल्शियम की डेफिशिएंसी कौन से विटामिन की कमी से होती है। आप लोग के कमेंट में पढ़ूंगा। ले सोलवा का राइट आंसर आप लोग मुझे कमेंट में बताओगे कि इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। तब तक मैं आगे बढ़ता हूँ, पर सोलहवें क्वेश्चन का मुझे राइट आंसर आप सभी से चाहिए। प्लीज़ यार आप लोग यहीं वीडियो को पॉज करो, कमेंट करके मुझे बताओ कि सोलह का राइट आंसर क्या हो सकता है, कि जो विटामिन कौन सा ऐसा है जो कम हो जाने पर हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाएगी, कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो जाएगी। विच टाइप, सॉरी आगे बढ़ता हूँ। Which vitamin is called anti cancer vitamin. ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जामों में आया है, पूछा गया है कि वह कौन सा विटामिन है जिसकी कमी, जिसकी जिसे हम लोग एंटी कैंसर के एंटी कैंसर विटामिन, कैंसर को कम करने वाला, कैंसर को ख़त्म करने वाला, बंद करने वाला, ऐसा कौन सा विटामिन होता है। विटामिन के, ई, डी और ए, इनमें से राइट आंसर जल्दी आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि वो कौन सा विटामिन है जिसे विटामिन की कमी से, जिसे हम एंटी कैंसर विटामिन के नाम से भी जानते। तो राइट आंसर होगा विटामिन डी। विटामिन डी को हम लोग एंटी कैंसर विटामिन भी कहते हैं। तो D is the right answer. आप लोग इसको गूगल पे भी सर्च करके देख सकते हो कि एंटी कैंसर विटामिन किसे कहते हैं। कुछ लोग क्या है कि मैंने बहुत सारी वीडियो में देखा है, कुछ लोग विटामिन बी को बोलते हैं कि जो विटामिन बी होता है एंटी कैंसर विटामिन, पर एग्जैक्टली अगर मैंने देखा है तो विटामिन जो डी होता है वो एंटी कैंसर विटामिन के नाम से भी जाना जाता है, एंटी कैंसर विटामिन होता है। चाहो तो आप लोग गूगल करके देख सकते हो कि एंटी कैंसर विटामिन कौन सा है। तो अगर मेरे ऊपर बिलीव ना हो तो आप लोग देख लेना, ठीक है। पर बहुत सारे लोग अलग अलग मिथ देते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड। बाकी vitamin D is the right answer, आप लोग सर्च कर सकते हो। आगे बढ़ता हूँ। Which vitamin is called beauty vitamin? किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन कहते हैं? विटामिन के, ई, डी, ए। जल्दी से आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि कौन से विटामिन होता है जो कि सौंदर्य विटामिन के नाम से जाना जाता है। जल्दी से बताओ ब्यूटी विटामिन के नाम से किसे जानते हैं? बता देता हूँ, राइट आंसर होगा vitamin E. Vitamin E is a beauty sorry B two vitamin, इसे खूबसूरती का विटामिन भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि विटामिन ई के कैप्सूल्स भी आते हैं जो कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं रात में अपनी स्किन पर लगा के पूरे रब करके वो सो जाते हैं, ठीक है, या फिर उससे उसको चारों तरफ लगाते हैं स्किन पे, तो उससे सौंदर्य विटामिन भी कहते हैं, क्योंकि विटामिन ई से जो हमारा त्वचा का जो निखार है वो बढ़ जाता है। आप लोग भी ट्राई कर सकते हो, विटामिन ई के कैप्सूल आपको मार्केट में मिल जाएगी। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि विटामिन ई मैं मानता हूँ कि वो सौंदर्य विटामिन, बट विटामिन जो सी होता है ना वो भी कहीं ना कहीं हमारी ब्यूटी में, सौंदर्यता में बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है। कैसे? क्योंकि बहुत सारे लोगों को आपने नींबू को स्किन पे रगड़ते हुए देखा होगा, क्योंकि ना वो जो डस्ट पार्टिकल होता है उसको ईजिली क्लीन करना, क्लींजिंग का काम करता है, तो विटामिन सी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बट इसका राइट आंसर होगा vitamin E, B is our right answer. आगे बढ़ता हूँ। हाँ, vitamin, which vitamin is called cyanocobalamin? Cyanocobalamin के नाम से वो कौन सा विटामिन है जिसको जाना जाता है? राइट आंसर जल्दी आप मुझे कमेंट करके बताओ। विटामिन के, बी ट्वेल्व, डी या ए, इनमें से कौन सा विटामिन है जो कि साइनोकोबालामिन के नाम से जाना जाता है? जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे। इसका जो राइट आंसर होगा guys vitamin B twelve. B twelve is a right answer. जो बी ट्वेल्व होता है ये इसको, ये जो नेचुरल सोर्सेज बताया है इसमें फिश होता है और भी बहुत सारे मीट वगैरह बताया है, मिल्क बताया है ना, एग बताया है, इन सब में क्या होता है विटामिन, सॉरी बैक हो गया, विटामिन बी ट्वेल्व होता है। और बी ट्वेल्व को कोबालामिन, साइनोकोबालामिन को कोबालामिन के नाम से जानते हैं, सॉरी इसको कोबालामिन कहते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर होगा विटामिन बी ट्वेल्व, यानी कि B is right answer, cyanocobalamin, cyanocobalamin के नाम से इसको जानते हैं। आगे बढ़ता हूँ। Which vitamin cause eye disease, या कि आंखों से संबंधित बीमारियां कौन से विटामिन की कमी से होती है? जल्दी से कमेंट करके बताओ कि आंखों से संबंधित बीमारियां वह कौन सा विटामिन है जिससे आंखों से संबंधित बीमारियां होती है। जल्दी से बताओ। विटामिन के हो सकता है, विटामिन बी हो सकता है, या फिर विटामिन डी हो सकता है। जल्दी आप लोग कमेंट करो। इसका जो राइट आंसर वो गाइस मैं बता देता हूँ, विटामिन ए। विटामिन ए की कमी से आपको आंखों से संबंधित बीमारियां होती है। कौन कौन से आगे बताता हूँ। इसका राइट आंसर हुआ डी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Which type of vitamin present in green vegetable, हरे पत्तेदार सब्जियों में सबसे ज्यादा कौन सा विटामिन पाया जाता है? क्या विटामिन के होता है, बी ट्वेल्व होता है, डी होता है या ए होता है? तो देखो मैं बता दूं, विटामिन ए जो होता है हरे पत्तेदार सब्जियों में पाया जाता है, सबसे ज़्यादा मात्रा में ए विटामिन जो होता है हरे पत्तेदार सब्जियों में हमें मिलता है। A is a right answer. आगे बढ़ता हूँ। हाँ, which type of vitamin cause night blindness, किस विटामिन की कमी से रतौंधी रोग होता है? रतौंधी रोग को नाइट ब्लाइंडनेस भी कहते हैं। नाइट ब्लाइंडनेस कौन से विटामिन की कमी से हो जाता है? तो देखो इसका जो राइट आंसर मैं आपको बता दूं कि जो रतौंधी रोग होता है वो सिंपली हमें होता है विटामिन ए की कमी से। जब हमारे शरीर में विटामिन ए की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है तब उस अवस्था में हमें कौन सी बीमारी देखी जाती है? उस अवस्था में हमें सिंपली डिसीज देखी जाती है, वो होती है रतौंधी रोग यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस जैसे इंग्लिश में कहते हैं। ठीक है, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। प्लीज़ यार गाइस कमेंट करते रहो, और अगर आपको लिटरली में ये वीडियो हेल्पफुल है, ये वीडियो मददगार है, तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि उससे मेरा मोटिवेशन बढ़ता है। देखो गाइस नेक्स्ट है which type of vitamin formation by skin. ठीक है, त्वचा के ऊपर किसी कौन से विटामिन बनता है। ठीक है, तो सबको पता है विटामिन डी होता है। सूर्य का प्रकाश जब हमारे त्वचा पे आता है तब हमें कौन सा विटामिन प्राप्त होता है, विटामिन डी। तो D is a right answer, option C right tick करना, D is a right answer. ठीक है, त्वचा के द्वारा कौन सा विटामिन का निर्माण होता है, वो होता है विटामिन डी। ठीक है, और संश्लेषण की बात करूँ कि हमारे शरीर में कौन सा विटामिन बनता है, तो ऐसा कोई सा भी विटामिन नहीं है जो हमारी बॉडी में संश्लेषित होता है, वो हमें बाहर से किसी सोर्स से लेना पड़ेगा, चाहे हम धूप से ले ले, सनलाइट से ले ले, फल फ्रूट से ले ले, खाने से ले ले, किसी भी चीज़ से ले ले। क्लियर हुआ? तो इस वाले का D is a right answer. Sorry, आगे बढ़ता हूँ। ठीक है, अब देखो मैंने कुछ यहाँ पे एक चार्ट बनाया है, फ्लो चार्ट। ठीक है, इस फ्लो चार्ट में सिंपली मैंने बताया है कि कौन से विटामिन से कौन सी कमी, कौन सी बीमारी होती है। सबसे पहले Vitamin A की बात करता हूँ, तो Vitamin A की कमी से रतौंधी रोग हो सकता है, संक्रमण का खतरा रहता है, ठीक है, और भी मोतियाबिंद जैसी समस्या हो सकती है, त्वचा शुष्क और शल्की हो जाती है। ठीक है, ये कुछ बीमारियां हैं जो Vitamin A की कमी से होती है। अब Vitamin B की कमी से, बी वन की कमी से berry berry disease, berry berry जो रोग होता है, बेरी बेरी डिसीज होती है, वो विटामिन बी वन की कमी से होती है। विटामिन बी टू की कमी से त्वचा का फटना, आंखों का लाल होना, ठीक है, त्वचा फटी फटी रहेगी, आंखें लाल हो जाएगी, ये किसकी कमी से होता है, विटामिन बी टू की कमी से। अब विटामिन बी थ्री, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये विटामिन, इससे ही क्वेश्चन बहुत बार MCQ पूछे जा सकते हैं। विटामिन बी थ्री की कमी से त्वचा पर दाद होना, जब बी थ्री की कमी हो जाएगी ना, त्वचा पर रिंग वोंग बनने लगेगी आपको, ठीक है, सफ़ेद सफ़ेद चट्टे आपको दिखाई देने लगेंगे त्वचा के ऊपर। विटामिन बी फाइव की कमी से बाल सफ़ेद हो जाते हैं और मंद बुद्धि होने लगता है। बी फाइव की कमी से क्या होता है, मेंटल डिसऑर्डर हो जाता है व्यक्ति में, ठीक है, और बाल सफ़ेद होने लगते हैं, बाल गिरने भी लगते हैं उसके। विटामिन बी सिक्स की कमी से एनीमिया हो सकता है, त्वचा का कोई रोग हो सकता है, जो स्किन है उसमें कोई प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, और भी कोई डिसीज हो सकती है। विटामिन बी सेवन से लकवा हो सकता है आपको, शरीर में दर्द हो सकता है, बालों का गिरना, बाल भी गिरने लगते हैं, किसकी कमी से, विटामिन बी सेवन की कमी से। ये B complex है पूरा जो आपको समझना है। विटामिन बी नाइन से दिया नहीं हुआ है, आई थिंक मुझे भी आइडिया नहीं है कि विटामिन बी नाइन से कौन सी डिसीज़ कम होने से कौन सी डिसीज़ होती है, एक बार मैं भी सर्च करके देखूंगा, इसमें फ्लो चार्ट में है नहीं और मुझे माइंड में भी नहीं है, देखो, ठीक है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया और पेचिस रोग, पेचिस जैसी बीमारियां और एनीमिया देखा जा सकता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी डिसीज होती है, Vitamin d की कमी से रिकेट्स हो सकता है, ठीक है। और विटामिन e की कमी से जनन शक्ति कमजोर। विटामिन e का तो मैंने आपको बता ही दिया कि जनन संबंधित बीमारियां होती है विटामिन e की कमी से, पहले MCQ डिस्कस किया है हमने। और विटामिन K की कमी से रक्त का थक्का ना जमना, सबको पता है विटामिन K जो होता है हमारे रक्त का थक्का जमने में मदद करता है, पर यदि विटामिन K की कमी हो जाएगी तो हमें रक्त का थक्का नहीं जमेगा। आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, What is chemical name of vitamin B two? B two का रासायनिक नाम क्या होता है? जल्दी से आप लोग मुझे कमेंट में बताओ। देखो इसके फ्लो फ्लो चार्ट आप डाउनलोड कर लो, वहां से आप पढ़ते रहो, एक दिन में कभी याद नहीं होगा, बट आपको पढ़ना याद करना पड़ेगा। कैल्सीफेरोल, टोकोफेरोल, राइबोफ्लेविन या फिर पायरिडॉक्सिन, इनमें से कौन सा रासायनिक नाम विटामिन बी टू का होता है? राइट आंसर है गाइज इसका राइबोफ्लेविन। जो राइबोफ्लेविन होता है, राइबोफ्लेविन केमिकल नाम होता है किसका? विटामिन बी टू का। तो राइट आंसर हुआ guys riboflavin is a right answer. आगे बढ़ता हूँ, नेक्स्ट आता है which type of vitamin present in fish liver? जो मछली के लीवर में कौन सा विटामिन पाया जाता है? जल्दी से कमेंट करके बताओ। इस कमेंट इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे दो जल्दी, मैं वेट करूंगा। मैं आपको सभी लोगों को 10 सेकंड का समय देता हूं कि जो विटामिन जो आपको कौन सा विटामिन जो मछली के लीवर में सबसे ज़्यादा मिलता है, विटामिन के, बी ट्वेल्व, डी या ए। जल्दी से कमेंट करो, मैं सबके कमेंट पढ़ रहा हूँ। वीडियो को पोस्ट करो, पोस्ट करके मुझे कमेंट करके बताओ कि कौन सा इसमें राइट आंसर हो सकता है। तो राइट आंसर होगा विटामिन d। क्या आप सभी लोगों ने यही कमेंट किया था? ये आंसर एकदम गलत है। विटामिन बी ट्वेल्व एकदम गलत है, विटामिन के भी गलत है। तो राइट आंसर इसका होता है Vitamin A. जो Vitamin A जो होता है यह फिश के लीवर में, मछलियों के लीवर में पाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ। What is chemical name of vitamin B five? B five, B पाँच का, बी फाइव का जो केमिकल नेम होता है क्या होता है? कैल्सीफेरोल, टोकोफेरोल और पेंटोथेनिक एसिड या पायरिडॉक्सिन। जल्दी से कमेंट करके बताओ गाइस कि मुझे इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। पायरिडॉक्सिन, पेंटोथेनिक एसिड, टोकोफेरोल या कैल्सीफेरोल। जल्दी जल्दी कमेंट करो। इसका जो राइट आंसर होगा गाइस पेंटोथेनिक एसिड। जो पेंटोथेनिक एसिड होता है ये केमिकल नेम होता है, रासायनिक नाम होता है। किसका रासायनिक नाम होता है गाइस? ये विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम पेंटोथेनिक एसिड होता है। आगे बढ़ता हूँ। What is chemical name of vitamin B three? B three का रासायनिक नाम क्या होता है? कैल्सीफेरोल, टोकोफेरोल, निकोटिनिक अम्ल या फिर पायरिडॉक्सिन। ठीक है, पिरिडॉक्सिन, इस पर ये गलती हुई है थोड़ा सा, पायरिडॉक्सिन। जल्दी से कमेंट करके बताओ कि जो विटामिन बी थ्री है इसका रासायनिक नाम क्या हो सकता है। निकोटिनिक एसिड, जो निकोटिनिक एसिड होता है ये केमिकल नेम होता है विटामिन बी थ्री का। आगे बढ़ता हूँ।
What is chemical name of vitamin D? Vitamin D का तो सब लोग से मुझे एक्सपेक्टेशन है, आप लोग अभी जाओ कमेंट करो, कमेंट करके मुझे बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा विटामिन डी का। कि मैं, मैं बिल्कुल नहीं बताने वाला आपको कि मैं बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा कि कैल्सीफेरोल विटामिन डी का रासायनिक नाम होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है। मैं आपको बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा कि विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरोल होता है, ये राइट आंसर है, मैं नहीं बताऊँगा आपको। आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ प्लीज़ यार गाइस, इसका कमेंट जरूर कीजिएगा क्योंकि कमेंट से मुझे भी अच्छा लगता है थोड़ा सा आपका। आगे बढ़ता हूँ। रिकेट्स डिसीज, जो रिकेट्स की बीमारी होती है वो किससे होती है, किस जो रिकेट की डिसीज होती है कॉज बाय कौन से विटामिन की कमी से हो जाती है, किस विटामिन की कमी से रिकेट्स होता है? Sorry, vitamin K, vitamin B twelve, vitamin D, vitamin A, इनमें से कौन सा ऐसा विटामिन है जिसकी कमी से आपको रिकेट्स की डिसीज होती है? Vitamin A की कमी से रिकेट्स नामक जो डिसीज होती है वो देखी जाती है, तो A is a right answer. आगे बढ़ता हूँ, sorry, which type of vitamin use to antioxidant, ऐसा कौन सा विटामिन है जिसको हम लोग एंटीऑक्सीडेंट की तरह यूज करते हैं? जल्दी से आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि वह कौन सा विटामिन है, ऐसा कौन सा विटामिन होता है जिसको एंटीऑक्सीडेंट विटामिन की तरह इस्तेमाल किया जाता है। विटामिन के, सी और डी और ए, जल्दी कमेंट करके बताओ। इसका राइट आंसर होगा इस विटामिन सी। इसको हम लोग एंटीऑक्सीडेंट की तरह यूज करते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे कभी कभी सर्दी जुकाम हो जाती है, लोग क्या करते हैं, अरे नींबू से तो और ज़्यादा सर्दी होगी, नहीं भैया जो नींबू वगैरह होता है कभी कभी लोग नाक में भी डालते हैं, गले में भी लेते हैं, गर्म पानी में डाल के आपका गला एकदम फ्रेश होता है, साफ हो जाता है। जो वहाँ पे संक्रमण होता है हमारे गले में वो एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है, वहाँ पे उसको मार देता है, किल कर देता है। तो याद रखना गाइस, विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है, बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन होता है। Which type of disease cause due to lack of vitamin B three? B three की कमी से आपको कौन सी बीमारी होती है? बेरी बेरी रोग होता है, मेंटल डिसऑर्डर होता है, रिकेट्स होता है, अल्सर होता है। अभी थोड़ी देर पहले फ्लो चार्ट पढ़ाया था, है ना, उसमें दिया था। तो जो मेंटल डिसऑर्डर होता है, मानसिक रोग होता है, मानसिक बीमारियां होती है, ये विटामिन डी बी थ्री की कमी से होती है। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ता हूँ, जल्दी से आप लोग मुझे, मैं आइए मैं आपको चार क्वेश्चन दे रहा हूँ, चार क्वेश्चन के आंसर आपसे मुझे चाहिए। पहला क्वेश्चन तो मैंने आपसे पूछा है कि जो आरबीसी के बनने में कौन सा विटामिन मदद करता है। दूसरा मैंने पूछा है जो पानी के जल में कौन सा विटामिन पाया जाता है, जल्दी से सर्च करो, कमेंट करके जरूर बताना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है which type of vitamin help to formation of prothrombin. Prothrombin बनने में कौन सा विटामिन मदद करता है, इसका आंसर भी मुझे आप लोग कमेंट करके बताओगे। और लास्ट आंसर आता है which type of vitamin it is is it called hormones? कौन से विटामिन को हार्मोन्स के नाम से भी जाना जाता है? इन सभी के आंसर मुझे आपसे चाहिए। मैंने पांच क्वेश्चन आपको दिए, आप लोग मुझे कमेंट करके इसके राइट आंसर जो बताओ, ठीक है। मैं उनके नाम भी नेक्स्ट वीडियो जब आएगी मैं सब लोगों के नाम जो विनर रहेगा उसके नाम जरूर मैं स्क्रीनशॉट लेके मैं शो करूंगा अपनी वीडियो में कि इन व्यक्ति ने इसका पांचों क्वेश्चन का राइट आंसर दिया है, ठीक है। Thank you for watching guys. Please यार वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं पढ़ाता हूँ। एक बार मेरे चैनल को देख लो जाके, MCQ वाला प्लेलिस्ट में दिया हुआ है, बहुत सारे MCQ आपको मिल।